नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Help How यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं paytm mein bank account link कैसे करें या फिर paytm mein bank account कैसे जोड़ें। bank account जोड़ने के बाद यूपीआई पिन कैसे बनाना है और पैसे कैसे ट्रांसफ़र करना है, इसके बारे में भी आपको इस वीडियो में बताएंगे। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए और वीडियो में आगे बढ़ने से वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। सबसे पहले हमें अपने फ़ोन में पेटीएम ऐप को ओपन कर लेना है और यहाँ पर जो भी हमारा अकाउंट होगा उसे यहाँ पर हमें लॉगिन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर हमें इस प्रोफाइल फोटो पर जो है क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। अगर आपके पेटीएम अकाउंट में पहले से कोई bank account लिंक है तो यहाँ तो यहाँ पर जो आपको क्यूआर कोड दिखाई देगा। अगर कोई भी bank account लिंक नहीं है तो यहाँ पर जो आपको लिंक bank account का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें बहुत सारे बैंक्स यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएंगे। जो भी आपका बैंक होगा यहाँ पर आपको जो है सर्च कर लेना है या फिर आपको इनमें से जो है सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर हमें ये बात का ध्यान रखना है कि पेटीएम अकाउंट जो है जिस मोबाइल नंबर से बना है उसी मोबाइल नंबर से bank account में भी वही मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए, तभी जाकर जो है यहाँ पर ये लिंक होगा, नहीं तो यहाँ पर ये लिंक नहीं हो पाएगा। इसके अलावा हमें कुछ और बातों का ध्यान रखना है कि मोबाइल नंबर में जो है रिचार्ज होना चाहिए, जिससे जो है एसएमएस जो है एक तरह से आ जा सके, इस बात का हमें ध्यान रखना है। यहाँ पर जो है आपको अपने बैंक को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जो हम एसबीआई बैंक को सिलेक्ट कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर ये बैंक अपने यहाँ पर ये ऑटोमेटिक लिंक हो जाए कुछ इस तरह से। अब इसके बाद यहाँ पर हमें इसका यूपीआई पिन सेट करना है, तो इसके लिए हमें सेट you set pin पर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर ज़रूरी है कि आपके bank account का एटीएम या फिर डेबिट कार्ड हो, तभी जाकर जो है अपने इस अकाउंट को यहाँ पर इसका, इसका यूपीआई पिन बना पाएंगे। तो यहाँ पर जो भी आपका एटीएम कार्ड होगा उसका जो अंतिम छः अंक का नंबर होगा आपको यहाँ पर जो इसको लिख देना है। तो यहाँ पर जो इसको हम लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको एटीएम कार्ड का जो भी एक्सपायरी या वैलिडिटी डेट होगा आपको यहाँ पर लिख देना है, जो ये आपको एटीएम कार्ड पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह से पीछे कर देना है और यहाँ पर प्रोसीड पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ये बैंक की तरफ के बैंक की तरफ से आपके पास जो है मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी अपने आप इसमें सबमिट हो जाएगा। और यहाँ पर जो है एक बात का ध्यान रखना है कि जो मोबाइल नंबर होगा आपको इसी मोबाइल में लगाना है, मतलब पहले से लगा होना चाहिए। नीचे आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब, अब आपको यहाँ पर जो है छः डिजिट का यूपीआई पिन बनाना है। तो यहाँ पर जो अपने हिसाब से यहाँ पर हम यूपीआई पिन को लिख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमें दोबारा जो है यूपीआई पिन हमको यहाँ पर जो है लिख देना है। तो यहाँ पर जो इसको हम दोबारा इसमें लिख देते हैं। इसके बाद हमें फिर से इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर ये यूपीआई पिन सेट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर ये लिखा है your UPI pin has been set successfully. देख सकते हैं इस तरह से बहुत ही आसानी से आप चाहें तो paytm mein bank account को लिंक कर सकते हैं और यूपीआई पिन बना सकते हैं।
अगर आप अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो आपको चेक बैलेंस पर क्लिक करना है। इसके बाद जो यहाँ पर हम यूपीआई पिन बनाए हैं उसे जो यहाँ पर हमें लिख देना है। लिखने के बाद जो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो भी अकाउंट का बैलेंस होगा आपको यहाँ पर दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर ये अकाउंट का बैलेंस दिखाई दे रहा है। अब चलिए आप यहाँ पर आपको दिखाते हैं कि मैं पैसे कैसे ट्रांसफ़र करना है। तो पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए आपको यहाँ पर जो है बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर ये स्कैन एंड पे है, इसके बाद ये टू मोबाइल है, टू सेल्फ है, टू bank account है। अब यहाँ पर चलिए आपको पहले दिखाते हैं to bank account. Bank account में मान लीजिए अगर आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जो है बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पर ये पहले ऑप्शन में है इंटर bank account डिटेल्स। मान लीजिए अगर आप किसी अकाउंट नंबर और एफएससी कोड पर पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको ऊपर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर ये दूसरे नंबर पर है यूपीआई आईडी। मान लीजिए अगर आप किसी यूपीआई आईडी पर पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको इसे सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर ये तीसरा ये मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर पर पैसे ट्रांसफर करना चाहते हैं इसको सिलेक्ट करना है। अगर आप जो है अपने ही किसी दूसरे बैंक में पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आपको टू सेल्फ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो है चलिए आपको हम एक यूपीआई आईडी पर पेमेंट करके दिखा देते हैं। तो इस पर हमें क्लिक करना है। अब इसके बाद हमें जिस भी यूपीआई आईडी पर पेमेंट करना रहेगा यहाँ पर हमें लिख देना है। तो यहाँ पर जो इसमें लिख देते हैं यूपीआई आईडी जिस पर भी हमें पेमेंट करना है। यूपीआई आईडी लिखने के बाद यहाँ पर हमें प्रोसीड पर जो है क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें जितना ही पैसा ट्रांसफर करना रहेगा यहाँ पर हमें लिख देना है। तो यहाँ पर जो हम सौ रुपये ट्रांसफर करते हैं सौ रुपये लिख देंगे। इसके बाद हमें पे पर जो है क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी हम paytm mein bank account लिंक किए हुए हैं या फिर ऐड किए हैं यहाँ पर ये हमें दिखाई देगा और यहाँ पर जो है इसी अकाउंट से ये पैसा कटेगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है पे पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें जो भी यूपीआई पिन बनाया है छः अंकों का यहाँ पर हमें लिख देना है। तो यहाँ पर जो है यूपीआई पिन यहाँ पर हम लिख देते हैं। यूपीआई पिन लिखने के बाद हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर ये इस यूपीआई आईडी पर ये सौ रुपये ट्रांसफर हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर ये सौ रुपये ट्रांसफर हो चुका है। कुछ इस तरह से आप चाहें तो बहुत ही आसानी से paytm mein bank account को ऐड कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से जो है आप पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर आप किसी क्यूआर कोड को स्कैन करके उस पर पेमेंट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको स्कैन एंड पे पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर ये स्कैन होना शुरू हो जाएगा। अब आपको जिस भी क्यूआर कोड पर पेमेंट करना रहेगा उसे जो आपको स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के बाद आपको जितना ट्रांसफर करना रहेगा पैसा आपको लिख देना है। उसके बाद जो अपना यूपीआई पिन लिख करके आगे बढ़ना है। उसके बाद जो आपका पेमेंट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप चाहें तो बहुत ही आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको नीचे एक यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा स्कैन फ्रॉम गैलरी। अगर आपके मोबाइल में कोई क्यूआर एक तरह से कोड है, अगर उस पर पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है उस क्यूआर कोड को सिलेक्ट करके भी आप चाहें तो बहुत ही आसानी से आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शंस मिल जाएंगे जो भी आपके यहाँ पर एक तरह से पहले से पेमेंट हुए रहेंगे, जो भी हिस्ट्री होगा। तो कुछ इस तरह से आप चाहें तो बहुत ही आसानी से आप पेटीएम से जो है पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं और इस तरह से आप चाहें तो इसमें bank account को लिंक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको कोई समस्या सुझाव है तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, उसका जवाब हम जरूर देखें जरूर देंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद। Thank for watching, subscribe to my channel.